पार्ती जन्ता पार्टी दे कौमी परदान जेपी नड़ाम सार पंजाब सरकार रिमोट कंट्रोल रहीं दिल्ली वाया चंडी गाड चल रही है केंद्री सूचना ते परसारन मंतरी अनराग सेंग ठाकूर ने किया कि एक साल वेच सेथ खेतर दे बजट नू दुगणा किता गयाए कौमी लोक दालत दिल लड़ी तेहत पंजाब विच 306 बैंचा ने इकलाग 45,000 वाद मामल्यां दिकीती सुनवाई ते अमरित्सर दे गुर्णानक देव, हस्प्ताल दे, कॉलज दे कुछ हिस्से विच अचानक पड़की अगमगरों मची हफ्रात अफडी तेहुन खबराविस थार नाल पार्ती जन्ता पार्टी दे कौमी परदान जेपी नड़ा ने अजलु द्याना विच वाक वाक प्रोग्रामा विच हेसा लिया इस दोरान अधे दारांदी एक कांफरेंस नूं संबोधन कारदे होना क्या कि अनवाले समय विच पंजाब विच कमल खिडएगा आथे पार्ती जन्ता पार्टी दी सरकार बनेगी और ने पंजाब विच बिज़ेपी ने पहली वार तेहत्तर सीटा दे चोन लड़ी जेस तराँ दा प्यार जनता दा BJP नाले उस दिया दा आरते क्या जा सकता है कि पंजाब दी माजूदा सरकार नो उखाडन दी ताकत वी पार्ती जनता पार्टी वीछी है जेपी नड़ा ने किया कि सिखाली जो काम परदानमंत्री निरेंदर मोदी ने कीते ने वो किसे परदानमंत्री ने नहीं कीते FCR ए तहत शिरी हरमंदर सैबदार रिजिस्टेशन करवाया अते आज दुनिया पार देशर दालू ओथे अपना योगदान दे सकते ने इस तो लावा लंगर तो GST नो हटाया गया जेपी नड़ा ने किया कि आज पंजाब सरकार रिमोट कंट्रोल रही दिल्ली वाया चंडीगल चाल रही है दिल्यते पंजाब दे 16 मैक में आविचाल ले MOU सही बद होये ने जानी ए मैक में हुन रिमोट कंट्रोल नाल चलनगे जेपी नड़ा ने स्वाल किता कि पंजाब दे लोग काने की एसे गाली वोट किता सी उना क्या कि आम आदमी पार्टी ने सरकार बनन मगरों ठारा साल तो उपर दियां पैणानू एक एक हजार पे देन दा एलान किता सी पर हुन इस दी चर्चा भी बांदे जेपी नड़ा ने क्या कि चौवी केंटे बिजली देन दी गाल लाखी गई सी पर की चौवी केंटे बिजली मिल रही है उन्हें कै कि हाथ दी दांद द खांडे कुछ और दे खांडे कुछ होर ने इस्तोपलना स्वेरलुद्याना पुजनते बीजेपी दे कौमी पर्दान चे पिनड़ा ने शिहीद सुखदेव थापर दे बुद्ते फुल मलामा पेंट कीतिया पंजाब बीजेपी दे पर्दान अश्वनी शर्मानाल देश्ती जादी लई महान बलिदान देन वाले शिहीद आजम पगत सिंग आते शिहीद राजगुरु दे साथी सुखदेव थापर दी जद्धी रहाइस्ते पहुंचे आते उनानु शर्दांचली पेंट कीति इस मौके रास्टी अनसूची जाती आयोग दे चेर्मैन वीजे सांपला आते कई होरनेता मौजूद सान। इस देश को आजाद कराने के लिए अपना सब कुछ दिया। उनको याद करते हुए ईश्वर हम सब को भी वही प्रेणा दे ताकत दे ताकि हम इस राष्ट को मजबूत राष्ट बनाने में अपना सकल सायोग करें। पे दिन दा एलान किता सी पर ए सिर्फ एलान ही रह गया। दो हजार साथ बाइस मार्च को पांच लाक रुबे देके मकान खाली करवाया गया। दाइस मार्च को यहां पर मन प्रीद बादल जी आते हैं जो कि फिनांस मिनिस्टर थे बादल सरकार में वह यहां पर एक रोड की घोशना करें कि इस घर कर रख रखाव होगा। देकरन हो गया। मगर हमारे संघर्ष के बाद वह हावा में रह गया। उसके बाद 2011 में दिसंबर का महीना था मिर को याद है। केंद्री सुचना ते परसारन मंतरी अनुराग सिंग ठाकुर ने अपने हिमाचल दौरे दौरान आज चंबाल आगे स्रॉल विच बांड रहे मैडिकल कॉलज दी मारत दौरा कीता। उना निर्मान कारजदा जाइजा लिया ते परशासन नुँ जुरूरी है दायता जारी कितिया। इस मौके पत्रकरानाल गालबात कर देया अनुराग सिंग ठाकुर ने किया कि केंदर सरकार ने देश विच सेथ सूलतानु होर वदे रिवदा उन्दा यतन कीता है। इसे लड़ी विच एक साल विच सेथ केतर दे बजटनु दुगणा वदाया गया है। उन्दा क्या कि देश विच जिनने मेडिकल कॉलज पिछले साथ साल विच बने उस तो दुगणा बीजेपी ने आट साल विच बनाई। मैं तरह से क्या दूँ कि अगर आट साल में बनाकर हमने तयार किये हैं। पीजी की सीट हो वो भी हमने दुगणी की हैं। मेडिकल की सीटे तो कही कुना ज़ादा बड़ी हैं। हमारा प्रयास है कि भारत जैसी जनसंख्या के लिए और बढ़ती चनोतियां जैसे कोविड-19 पैंडमी के बाद आए तो क्षमता को भी बढ़ाना और सुविधाओं को भी बढ़ाना। पंजाब सरकार ने जेला विचो अपनियां सरगर्मियां चलाओं दे गैंग्स्टरा ते अप्राधियां खलाफ विड़ी विशेश मोहिम तहत होन तक जेला विचो 710 मोबाईल फोन प्रामत कीते ने। ए मोहिम 16 मार्च तो 10 माई तक चलाए गई इना फोना दी वर्तो गैंग्स्टर ते स्मगलर जेला तो अपनियां कारवाईयां चलाओं ली कार रहे सान। बलाकां विच तब्दील करन दा फैसला किता है। आपनी होंदा सामना कर रहे। आज कॉंग्रेस पार्टी खटिया पर नजर आ रही है। अगर आज समय रहते नहीं समले वक्त की फिकर करना दा क्यामत आने वाली है। तेरा जिकर भी ना होगा दास्तानों में। तो इसलिए सुब कामनाओं के साथ चाहे आज मैं समझता हूँ कि दिस इस माई पार्टिंग गिफ्ट देखना चाहूंगा कि कितने लोग खड़े होके सच्चाई पर पहरा देते हैं। कितने लोग खड़े होके कहेंगे कि वो पांच चार जो पंजाब वाड़े आये हैं जिन्नोंने आग लगाने की बात की ती उनको बार निकाड़ा जाए ओलसी। उनको तो आपने स्पीकर बना रख है। आप जो सिंग सिद्धू ने एक ट्वीट विच लिखिया कि जाखड ओ सोने दा गैना आए जिसनू कॉंग्रस ना गवाए। उना लिखिया कि कॉंग्रस नू जाखड नू खोना नहीं चाहिदा। चिद्धू ने किया कि किसे भी मसले नू टेबल ते बैठके हाल किता जा सकता है। कौमी लोकदालत दी लड़ी तेहत आज पंजाब दे वकवक जिल्यां विच पंजाब राज कानूनी सेवामा अथार्टी दी अगवाई हेट लोकदालता लगाई यां। इना लोकदालता राही लोकाँ दे कई मामल्यां दा निप्टारा किता गया। सुबे विच कोल 306 बैंच स्तापत किते गया। चेना विच 1,05,780 मामल्यां दी सुनवाई किती गया। एक रिपोर्ट। ते हर्याना हाई कोड दी जज जस्टिस लीजा गिल ने मुहाली विखे लगाई लोक अदालता नरीखण किता। अपने मंतव विच ए लोक अदालत कामयाब हो निपड़ी क्यों जो अदालत वी चल रहे तलाक दे एक मामले विच लोक अदालत ने राजी नामा करवा के कार मुरतों वसाद एता। राजी नामा करनवाडी रंजू वालिया ते उस्ते पती ने अदालत दे फैसले थे खुशी दा इजहार कीता। एस जोडे नो अदालत वलनों इनाम वज्जों एक बूटा देता गया। एस जोडे दी वकील नेहा शुकला मुताबक अपने बच्चें दी बेतरी लई दोहा नो मिलके रहन लई समझाया गया जेस्ते ओ नमी जिंदगी शुरू करन लई राजी हो गया। पंजाब राज कानूनी सेवा वा अथार्टी लई दी लई नो यूनाइट किता गया। अरुन गुपता ने दस्या के लोग दालतां काफी सफल हो रहने। लोग दालता सत वड़ा फैदा है कि एदे वेच कोई बंदा लूज नहीं कारदा कोई जिद्धा नहीं क्योंकि फैंसला राजी नहीं में नल होंदा है। मुहाली दी एस लोग दालता वेच कुल पांच जोड़या ने तलाग दे विचार नु छड़के मुड़तों रहन दा फैसला किता। यकीनन एस सब लोग दालतां दी काम्याबी दी कहानी ब्यान कारदा है। मुहाली तों मनोज गिर्दर नाल शिशु शर्मा शांतल दूर दर्शन समाचार जलंदर। इदर जलंदर जिले विच जिला ते सैशन जाजरू पिंदर जीत चाहल दी अगवाई विच आच लोग दालता दा आयोजन किता गया। इना विच परवारक मामले विया सिवल ते प्रादक कंपाउंडेबल मामले जमीन वसूली अते बैंक रेकवरी नालस बंदत केसां दी सुनवाई किती गई। आते मामले दा निप्टारा किता गया। इना मामले ली पच्ची करोड 15 लाखतो वाद दी देनदारी दा समझाता करवाया गया। चलंदर जुडिशल कंप्लेक्स विच लगाई लोक दालत विच वी बैंच स्थापत किते गया। जेना देन रिखंड जिला दे सैशन जाज रुपिंदर जीत चाहल ने किता। इस मौके चीफ जुडिशल मैजिस्ट्रेटर दे जिला का नोनी से वामा अथौर्टी दी सकतर डॉक्टर गगन दीप कॉर्समेथ होर जजवी मौजूद सान। डेमोक्रिटिक पार्टी अफ इंडिया डीपी आई दे ओधेदारां दी एक मीटिंगा जम्रिसर विच सतनाम सिंग रग्रेटा दी अगवाई विच होई। डेमोक्रिटि दे मेंबर्स मुच्चे पंचाब विच पार्टी नो मजबूत करन दे नाल नाल बाबा सैब डॉक्टर पीम्रा अमबेटकर दी विचार तारा कारकर पहुचाओं लई काम करनगे। वकबाड़ा विच पढ़ती कोई 605 मरीजा नो बार कड़ के सड़कते ले अंदा गया। आगलगन मगरों एकदम हफडा तफडी माच गई ते कई मरीजा नो खिड़कियां तोड़ के बार कड़ आ गया। शनीवार होनकार न ओपीडी विच मरीज नहीं सन, दसे जन्दाए कि इना दोहां ट्रांसफार्मरां तो वी ही हस्पताल नो बिजली दी सप्लाई दिती जन्दिये। कटना दी सुचना मिल दियां ही फायर बरगेट दियां गडियां मौके ते पुजियां ते कडी मुशकत मगरों आगते काबू पाया गया। परे ESP पिलर हेठांडे बैठ गए। गरम स्वानाल दो मलाजमां दे पैर चुल संदिवी खबरे। ये भी क्या जा सकता है? ये भी क्या जा रहे है कि ESP स्वानाल नको नक पार चुकी सी आते इस तो निकासी बांद हो गई सी। बठिंडा दो साधे पतरकार अमरित पाल सिंग मताबक इस कटना नाल बिजली दी किलत नाल जूज रहे सूबे दिया परिशानिया होर वदन गया। क्यों जो एस यूनेट नो मुड चलाण विच तकरीबन दो में न्यादा समा लाग जाएगा। के टड़ी वारागा के संक्ता में निहाल किता चत्की गत का पार्टी में ग्यानी हर्देर सेंग दी अग्वाई विच गत के दे जौर दखाए। खबराँ दे बिलिटन सडे दर्श्वा कारन यू डीडिके जलंदर दे यूट्यूब चानल फेस्बुक पेज ते ट्वीटर हैंडल ते भी देख सकते ने। पार्टी जंदा पार्टी दे कौमी परदान जेपी नड़ांसार पंजाब सरकार मोट कंट्रोल राहीं दिल्ली वाया चंडिगड चल रही है। केंद्री सूचना ते पर सारन मंत्री अनराग सेंख ठाकुर ने क्या कि एक साल विच सेथ खेतर दे बजटनू दुग्णा कित्ता ग्याए। कौमी लोक दालदी लड़ी तैथ पंजाब विच तेंसो चत्ती बैंचा ने 1,45,000 वद मामलियां दिखीती सुनवाई। ते अमरित सर्दे, गुर्णानक देव, हस्पिताल दे, कॉलज दे कुछ हिस्से विच अचानक पढ़की आगमगरों मची हफ्रात अपडी। ते जनाली खपरांद अबलिटन खतम हुंदा है। मैं मास्क लगाके स्टूडियो तो बार जा रही हैं। बार जानवेले तुसी भी मास्क लगाके चाओ। इचाज़त देओ, नमस्कार।